हमारा संघर्ष 2012 से हुआ था, उस समय कांग्रेस सरकार थी। जब मैं पहली बार तीन जुलाई 2013 को जेल में गया था, तब कांग्रेस बीजेपी आई, क्योंकि हमने वसुंधरा राजे को मैंने तलवार दी और उनको कहा कि बेरोजगारों की आप सुनना, तो वसुंधरा राजे ने वादा किया कि पंद्रह लाख नौकरियां देंगे, समय पर भर्तियां पूरी करवाएंगे और तमाम मुकदमे वापस है कि जब जब बेरोजगारों के ऊपर अत्याचार होगा तो राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ सड़कों पर उतरेगा।
इसके बाद सरकार लेकिन ये निषिद्ध ले लेंगे।
किसी का ये नहीं है कि वो किसी का गुलाम है, गुलाम नहीं है, हम हकों की लड़ाई लड़ते हैं और जहां अन्याय होगा तो उसके खिलाफ हम बार अनशन किया।
मेरे जीवन में मैंने आठ सड़कों पर उतरे।
दस से ज़्यादा बार मैं जेल गया हूँ, कई बार लाठियाँ खाई है, लेकिन दोनों सरकारों में हमने संघर्ष किया है। लेकिन जब तक स्थायी समाधान तब तक नहीं होगा जब सरकारों में हमारी हिस्सेदारी नहीं होगी।
आप आंदोलन कर रहे हो, ये केवल और केवल कोचिंग संचालकों से आप चंदा लेते हो, उनको प्रोत्साहन के लिए आप आंदोलन करते हो। नमस्कार, आज हमारे साथ मौजूद हैं राजस्थान में बेरोजगारों की आवाज़ उठाने वाले राजस्थान बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष upen yadav. upen yadav पिछले लंबे समय से बेरोजगारों की आवाज़ उठा रहे हैं। कुछ धरना प्रदर्शन जब किए तो उस दौरान इन्होंने अपने मार भी खाई है, सर भी फुड़वाए हैं और जेलों में भी इनको जाना पड़ा है। उपेन जी, सबसे पहले बात करेंगे, इतना लंबा संघर्ष हो गया बेरोजगारों के लिए आवाज़ उठाते हुए, खुद के रोजगार की आज तक कोई व्यवस्था नहीं हुई आप?
देखो, दो हज़ार तेरह शिक्षक भर्ती में वहाँ जालोर से वेटिंग में आया था, लेकिन बात ऐसी है कि दो हज़ार बारह के बाद मैंने एक चीज़ देखी है कि सिस्टम इतना गड़बड़ा गया है कि हर भर्ती कोर्ट में चली जाती है। गलती अधिकारी करते हैं, सजा बेरोजगारों क्यों? क्योंकि सिस्टम की वजह से कई लोग आत्महत्या, आपने विद्यालय सहायक भर्ती में कई बेरोजगारों ने आत्महत्या की। अब रीट का मामला ले लीजिए, टोंक का निवासी राजवीर चौधरी जिसके एक सौ इक्कीस नंबर थे, टॉप थे, जबकि एक सौ आठ कट ऑफ गई थी, वो नंबर आ गया, खुशी मना रहा था, बाद में पता चला कि कोर्ट में अटक गई, वो अवसाद में अपनी जान दे दी। तो राजस्थान का सिस्टम ऐसा हो गया कि हर भर्ती कोर्ट में अटक जाती है। हम लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं कि सिस्टम में सुधार हो, समय पे भर्ती परीक्षा हो, उसका परिणाम आए, ज्वाइनिंग हो और जो गलती करने वाले अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई हो। क्योंकि हर भर्ती परीक्षा में प्रश्नों का विवाद आता है, तो कहीं ना कहीं प्रश्न बनाने वाले अधिकारियों के खिलाफ जब तक कार्रवाई नहीं होगी, विवाद ऐसे आते रहेंगे और बेरोजगार लटकते रहेंगे।
ये क्या ट्रेंड सा बन गया राजस्थान में, कोई भी भर्ती निकलो तो उसको लेकर पहले से स्टूडेंट्स भी कहने शुरू कर देते हैं कि ये भर्ती कोर्ट में अटकेगी, ये भर्ती कोर्ट में अटकेगी। क्या नौकरशाह ये चाहती है, सरकारें ये चाहती है, या स्टूडेंट ही चाहते हैं कि कैसे जैसे ये कोर्ट में अटक जाए और मामला लंबा खिंचता रहे?
देखो, सबसे बड़ी बात है कि जिस प्रकार खेती के बारे में किसानों को पता होता है, तो बेरोजगारों के बारे में जिस प्रकार हमें पता है कि इस भर्तियों में ये विसंगति है, जैसे रीट की भर्ती आई, हमने कहा कि सत्तर तीस से बहुत लोगों को नुकसान होगा, फर्जी डिग्रियों का उपयोग होगा। अब देख लीजिए ओ पी जी एस जैसी कई यूनिवर्सिटी फर्जी डिग्रियां दे रहे हैं। तो जो चीज़ सरकार को जिस प्रकार ये युवा बोर्ड बना रखा है, केस कला बोर्ड बना रखा है, मगरा बोर्ड बना रखा है, तो राजस्थान में बेरोजगार युवा बोर्ड बनाना चाहिए या आयोग बनाना चाहिए जिससे हम उससे जुड़े व्यक्ति उसमें जुड़े हों, बेरोजगार जुड़े हों, जो सरकार को राय दे सके कि इस भर्ती में ये विसंगति है, इस भर्ती में ये सुधार होना चाहिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बेरोजगारों को लाभ होगा, उनका भविष्य बनेगा। अब क्या हो रहा है कि राजस्थान की भर्ती में बाहरी राज्यों वालों को इतना पचास परसेंट ज़्यादा कोटा दे रखा है, राजस्थान के अभ्यर्थी बाहर जाते हैं तो उनको बाहर भगा दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं राज्य सरकारों को एक आयोग बनाना होगा और उन बेरोजगारियों की सुननी होगी। आज बेरोजगार जाए तो कहाँ जाए? आज बेरोजगार जब सड़क पर आते हैं तो मुकदमे दर्ज कर देते हैं, भटकते रहते हैं, ज्ञापन देते रहते हैं, लेकिन हिंदू हिंदुस्तान में युवा सबसे ज़्यादा है, तो युवाओं के लिए अलग से सरकार को बोर्ड बनाना चाहिए जिससे वो अपनी बात रख सके।
ये बेरोजगार बोर्ड या आयोग की जो आप बात कर रहे हो, प्रदेश देश के किसी और प्रदेश में है या राजस्थान को ही मिसाल कायम करनी पड़ेगी इस बारे में?
देखो ऐसा है नहीं, लेकिन एक चीज़ बता दीजिए आप, केसकला बोर्ड बना हुआ है, मगरा बोर्ड बना हुआ है, युवा बोर्ड बना हुआ है, युवा बोर्ड का चेयरमैन आपने देखा होगा, आज तक युवाओं के लिए कभी आवाज़ उठाई? केवल नाम मात्र के राजनीतिक फायदे के लिए किसी वर्ग विशेष को साधने के लिए बोर्ड बनाया। लेकिन युवा बेरोजगार सहायता बोर्ड या आयोग बनता है तो वो छोटी छोटी चीज़ों के लिए। अब समस्या क्या आ रही है, किसी अभ्यर्थी ने मेल की जगह फीमेल भर दिया, वो मेरिट में आ रहा है, उसको बाहर कर दिया, क्योंकि कई बार फॉर्म भरने वाला गलती कर देता है, टाइपिंग में गलती हो, कई बार नाम गलत हो गया, छोटी छोटी विसंगतियों को लेकर उनको बाहर कर देते हैं, फिर वो कोर्ट में जाते हैं, चक्कर काटते हैं, फिर बात कोर्ट के माध्यम से लेते हैं। तो कई छोटी छोटी चीज़ें आयोग के द्वारा निस्तारण हो सकता है। कई चीज़ें होती है जो धरने प्रदर्शन करना पड़ता है, बड़ा विवाद होता है, उसके बाद सरकार ध्यान देती है, कई लोगों के मुकदमे दर्ज हो जाते हैं। आज भी तीन सौ से ज़्यादा बेरोजगारों के ऊपर मुकदमे दर्ज हैं। अभी कई अभ्यर्थियों की ज्वाइनिंग भी मुकदमों की वजह से राजस्थान पुलिस में नहीं हो पाई है। तो ऐसे में एक आयोग होगा तो आयोग के सामने बेरोजगार अपनी बात रख सकेंगे और जो आयोग का जो मुख्य होगा वो बेरोजगार प्लस अधिकारी सबको बैठ एक साथ बैठकर उसका निस्तारण कर सकेंगे। आज या तो अधिकारी नहीं मिलते हैं, मंत्री नहीं मिलते, तो बेरोजगार जाए तो कहाँ जाए, और लास्ट में सड़कों पे आते हैं तो लाठीचार्ज होता है।
पिछली बीजेपी सरकार में उपेन यादव और उसकी टीम ने पाँच साल प्रदर्शन किए, धरने भी दिए, मार भी खाई, लाठियां भी खाई। अचानक सी उपेन यादव कांग्रेस में पहुंच गए। क्या प्रायोजित कार्यक्रम था पाँच साल या इस सरकार में भी जारी रहेगा?
प्रदीप जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। शायद आपको भी पता होगा कि आप उस समय शायद आपके सामने की बातें हैं, हमारा संघर्ष 2012 से हुआ था, उस समय कांग्रेस सरकार थी। जब मैं पहली बार तीन जुलाई 2013 को जेल में गया था तब कांग्रेस सरकार थी, हमने एक सौ चौवालीस धारा में घुस गए थे, एक सब यात्रा निकाल दी थी। और उसके बाद बीजेपी आई, क्योंकि हमने वसुंधरा राजे को मैंने तलवार दी और उनको कहा कि बेरोजगारों की आप सुनना, तो वसुंधरा राजे ने वादा किया कि पंद्रह लाख नौकरियां देंगे, समय पर भर्तियां पूरी करवाएंगे और तमाम मुकदमे वापस ले लेंगे। जैसे सरकार आई वो बदल गए, हमने खिलाफत शुरू की, लगातार आंदोलन किया। और एक हमें हमेशा हम कहते रहे कि सरकार हमारी सुन ले तो हम जिंदाबाद बोलेंगे और साथ भी रहेंगे और वोट भी देंगे, नहीं सुने तो भाजपा मुक्त राजस्थान हम करेंगे, जो हमने किया। और जो वर्तमान सरकार है कांग्रेस, कांग्रेस को समर्थन दिया है। कांग्रेस आने के बाद शिक्षक भर्ती रीट छब्बीस हज़ार उनका काम हुआ, व्याख्याता की भर्ती परीक्षा आगे बढ़ी, एलडीसी दो हज़ार तेरह पंचायत राज उसकी वापस घोषणा की गई। कई हमारे कई काम अभी सरकार ने किए हैं। जब तक सरकार हमारा काम करेगी हम साथ है। राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ किसी पार्टी विशेष से जुड़ा हुआ नहीं है। हम अब अब बड़ी मांग को लेकर एक फिर एक बड़ी सभा राजस्थान में एक पंचायत करने वाले हैं कि सरकार में हमारी हिस्सेदारी हो, यानी कि हमारा बोर्ड हो, हम जाएं तो कहाँ जाएं। अब कुछ मंत्रियों का रवैया चेंज हुआ, हालांकि सीएम साहब से मैं मिला हूँ, डिप्टी सीएम साहब से मिला हूँ, अच्छा रिस्पॉन्स है, लेकिन ये निश्चित है कि जब जब बेरोजगारों के ऊपर अत्याचार होगा तो राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ सड़कों पर उतरेगा। किसी का ये नहीं है कि वो किसी का गुलाम है, गुलाम नहीं है, हम हकों की लड़ाई लड़ते हैं और जहां अन्याय होगा तो उसके खिलाफ हम सड़कों पर उतरेंगे।
हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में उपेन यादव ने क्या बेरोजगारों के इस बैनर के तले विधानसभा की टिकट मांगी थी?
एक चीज़ मैं बता दूं, मैं ये सोच रहा हूँ, टिकट तो नहीं मांगी, लेकिन मेरा एक सपना है कि आने वाले चुनावों में राजस्थान प्रदेश के युवा बेरोजगार में कम से कम 15-20 लोग तो विधानसभा में होनी चाहिए, कम से कम अपनी आवाज़ बुलंद तो कर सके। कोशिश करेंगे कि हमारे युवा जाएं, क्योंकि आज क्या होता है कि विधानसभा चलती है, लोग अपनी अपनी बात उठाते हैं, लेकिन युवा बेरोजगार को भूल जाते हैं। अब सबसे बड़ा उदाहरण जब लोकसभा चुनाव हुए हैं, जाति पाति धर्म और राष्ट्रवाद के नाम पे चुनाव हुआ है। राष्ट्रवाद पे हुआ कोई बात नहीं, राष्ट्र के लिए मैं भी जान दे सकता हूँ, देश का हर युवा जान दे सकता है, लेकिन देश का विकास तब होगा जब युवा के लिए रोजगार आएगा। युवा का विकास तभी होगा, वो रोजगार, उसको नौकरियां प्राप्त होगी। सब राजनीति जाति पाति वगैरह, लेकिन युवाओं की सोच कौन रहा है? आज बेरोजगारी देखो कितने बड़े स्तर पर बढ़ चुकी है, सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी आने वाली है। तो इसमें संविधान में यदि विधानसभा में जब हमारे लोग पहुंचेंगे, मेरा सपना है, मैं नहीं जाऊं लेकिन मेरे साथी जाए, मेरा सपना है कि हमारे लोग वहां विधानसभा में पूछे, कम से कम बेरोजगार की आवाज़ तो उठा सकेंगे, कम से कम वो उनके लिए हकों की लड़ाई लड़ तो सकेंगे। इसलिए हमारी ये अगला टारगेट यही रहेगा कि यदि ये सरकारें हमारे साथ धोखा कर दे, हालांकि कांग्रेस को समर्थन दिया है, कांग्रेस अच्छा काम करी है, यदि फिर ये मुकर जाते अपने वादे से, तो हमारा अगली रणनीति ये होगी कि हमारा हमारे लोग प्रतिनिधित्व करें विधानसभा में, अपनी आवाज़ उठा सके, ऐसे लोगों को हम तैयार करेंगे जो आने वाली विधानसभा में बेरोजगारों की तरफ से लड़ाई करते देखे जाएँ।
अभी अभी इस विधानसभा चुनाव में भी कई प्रत्याशी जिनमें निर्दलीय भी शामिल थे, जो बागी हुए थे कांग्रेस बीजेपी से, उनका भी आपने साथ दिया। वो आपकी आवाज़ उठाने की बात कर रहे हैं या वो केवल वोटों के लिए आपके साथ थे?
देखो प्रदीप जी, एक एक बात बताऊं आपको, सोशल मीडिया का बड़ा ज़माना हो गया। आजकल कोई स्टेटमेंट देता है वो रिकॉर्ड हो जाता है, झूठ बोलेंगे तो वो लोग उनको उतार भी देंगे। सोशल मीडिया बहुत एक्टिव हो गया। दूसरी बात, युवा अपने आप में एक एमएलए है, अपने आप में मंत्री है, वो समझ समझता है। और जब भी चुनाव होंगे, क्योंकि धोखा देंगे, जिस प्रकार पिछली सरकार ने धोखा दिया, उनको सरकार से जाना पड़ा, ये सरकार देगी या वो देंगे तो साथ कोई नहीं देगा। लेकिन ये निश्चित है कि युवा समझदार हो चुके हैं। आने वाला समय जो है ये आएगा कि पार्टी विशेष के नहीं, जो व्यक्ति काम करेगा उसके साथ जनता होगी। जनता सब समझदार है, काम करने वाले व्यक्ति को पसंद जनता करेगी, ईमानदार व्यक्ति को पसंद करेगी, और जो फेंकलोजी नहीं करे और जो यथार्थ और धरातल पे काम करे उसके साथ जनता रहेगी।
कुल मिला के चुनाव में तो आपने पूरा साथ दे दिया, लेकिन अभी भी जैसे कई भर्तियां निकल रही है, कई पेंडिंग है, उन लोगों को किस तरीके से आप अपना सहयोग करते हैं, सुझाव देते हैं? क्या सोशल मीडिया का उपयोग है या मोबाइल के माध्यम से?
सरकार को
जो बेरोजगार हैं, जो युवा इस बारे में आपसे जानकारियां चाहते हैं, किस भर्ती में क्या होगा, कब होगा, कैसे होगा उनके लिए।
देखो, राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ में व्यक्ति कब आता है? आपने देखा होगा कि शायद हिंदुस्तान का पहला ऐसा संगठन होगा कि बेरोजगार महासंघ भी बना। इसको बनाने की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्या बेरोजगार महासंघ कभी आप कभी था नहीं, इसलिए आवश्यकता पड़ी कि जब भर्तियां निकल जाती है, एग्जाम बेरोजगार देता है। बेरोजगार तो कब आता है? या तो परिणाम नहीं आता, या परिणाम आ जाता, भर्ती अटक जाती, ज्वाइनिंग नहीं होती, तो बेरोजगार तो दुखी होकर यहाँ आता है। फिर उसके बाद बेरोजगार महासंघ उनकी लड़ाई लड़ता है, ज्ञापन देता है, आवश्यकता पड़ने पर धरना देता है, अनशन करता है। मेरे जीवन में मैंने आठ बार अनशन किया, दस से ज़्यादा बार मैं जेल गया हूँ, कई बार लाठियाँ खाई है, लेकिन दोनों सरकारों में हमने संघर्ष किया है। लेकिन जब तक स्थायी समाधान तब तक नहीं होगा जब सरकारों में हमारी हिस्सेदारी नहीं होगी। हमारी प्राथमिकता अब यही है, क्योंकि हम लोग अब बेरोजगार संघ के हमारा प्रतिनिधिमंडल है, एक ही व्यक्ति कभी अधीनस्थ बोर्ड जाएगा, कभी आरपीएससी जाएगा, कभी कोर्ट जाएगा, कभी सचिवालय जाएगा, कभी कौन से मंत्री के पास जाएगा, एक व्यक्ति जा नहीं सकता। यदि हमारा बोर्ड होगा तो वहीं अधिकारी होंगे, वहीं आयोग के सदस्य होंगे, वहीं पीड़ित अभ्यर्थी होंगे, आमने सामने उसका निस्तारण हो जाएगा। इसलिए हमारी हिस्सेदारी सरकार में होना अत्यंत आवश्यक है। और सबसे बड़ी बात, हमने जब विधानसभा में समर्थन दिया कांग्रेस को, तो उनके सामने एक मैंने बात रखी थी कि जितने लोग रिटायर्ड हों, चाहे पांच लोग हो प्रत्येक विभाग में, चाहे ऊर्जा विभाग हो, चाहे शिक्षा विभाग हो, चाहे टेक्निकल विभाग हो, चाहे नर्स ये नर्सिंग वाला विभाग हो, कोई भी विभाग हो, उसमें जितने लोग रिटायर्ड हो प्रतिवर्ष भर्ती आए, कैलेंडर फिक्स कर दो। यूपीएससी की तर्ज पर, जिस यूपीएससी में कोई विवाद नहीं होता, उसी की तर्ज पे हमारा परीक्षा प्रणाली मजबूत हो, प्रतिवर्ष भर्ती आए और कैलेंडर जारी कर दिया जाए, इसकी एग्जाम अब होगा, परिणाम अब आएगा, ज्वाइनिंग ये मिलेगी। जैसे कई लोग गरीब बेरोजगार है, कम से कम कई लोग प्राइवेट जॉब भी करते हैं, उस प्रकार वो तैयारी कर सके। तो इसलिए कैलेंडर जारी किया जाए, समयबद्ध भर्ती की जाए, गलती करने वाले अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई हो, बाहरी राज्यों को कोटा कम हो, और जो फर्जी डिग्रियों की मैं सबसे बड़ा मुद्दा है, आप यदि जांच करवाई जाए सही ढंग से सरकार, तो कम से कम राजस्थान में हजारों की संख्या में फर्जी डिग्री मिलेंगे और उसमें कई एमएलए, कई मंत्री लिप्त पाए जाएंगे, क्योंकि यूनिवर्सिटियों को वही पनाह दे रहे हैं जो करोड़ों रुपए उनसे चंदा लेते हैं। ये मेरा सीधा सा आरोप है।
चंदे की बात से याद आया कि पिछली सरकार में एक मंत्री ने स्पष्ट आपको कहा था कि इतना बड़ा आप आंदोलन कर रहे हो, ये केवल और केवल कोचिंग संचालकों से आप चंदा लेते हो, उनको प्रोत्साहन के लिए आप आंदोलन करते हो ताकि सरकार उसमें भर्तियां निकाले। क्या कोचिंग संचालकों से चंदे वाली बात सत्य है?
देखो, कोचिंग संस्थानों के आप चंदे की बात कर रहे हो ना, तो मैं सीधा सा कोचिंग संस्थानों पे आरोप लगा रहा हूँ। यदि मैं कोचिंग संस्थानों से चंदा लूँगा तो कोचिंगों के खिलाफ नहीं बोलूँगा, मैं सीधा बोल रहा हूँ उन कोचिंगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो योग्य नहीं है, खुद दसवीं बारहवीं पास है, बीएड नहीं है, एसटीसी नहीं है, वो पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा एड लगा दिए बड़े बड़े कि ये भर्ती जल्द आ रही है, वो भर्ती नहीं आ रही है, गरीब बेरोजगारों को लूटा जा रहा है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और न्यूनतम फीस फिक्स की जाए। कोई बीस हज़ार ले रहा है, कोई अठारह हज़ार ले रहा है। एक गरीब अभ्यर्थी के उन योग्यता उनके अनुसार फीस कम की जाए। रही बात चंदे की, लोग आरोप लगाते रहेंगे। राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ आज 16 लाख से ज़्यादा आर्थिक तंगी से जूझ रहा है, कर्जा है, चल रहा है। राजस्थान ये पहला ऐसा संगठन है, कई आपने शिक्षक संगठन या कई संगठन देखो जो पर्ची काटते हैं, ये संगठन कभी किसी अभ्यर्थी से पर्ची नहीं काटता। ये संगठन ईमानदारी से उन लोगों के लिए सेवा करता है। यदि कोई अभ्यर्थी नौकरी लगने के बाद संगठन के लिए सेवा सहयोग के लिए कोई आता है, ये टेबल है, ये कुर्सियाँ है, वो अभ्यर्थी नौकरी लगने के बाद कई लोगों ने सहयोग करके गए, स्वेच्छा से कोई सहयोग कर सकता है, लेकिन आज तक किसी भी बेरोजगार अभ्यर्थी से एक रुपये नहीं लिया। मैं आपके चैनल के माध्यम से कह दूं कि आठ साल जो हमारा संघर्ष चल रहा है, इस दौरान यदि उपेन्द्र यादव या बेरोजगार एकीकृत महासंघ ने किसी अभ्यर्थी बेरोजगार अभ्यर्थी से पैसे लिए मांगे तो उपेन्द्र यादव इस बेरोजगार महासंघ को बंद कर देगा और खुद हिंदुस्तान छोड़ के चला जाएगा। ये मेरा खुला चैलेंज है जो आरोप लगाने वालों को।
नहीं तो उपेन्द्र यादव इन कोचिंग संस्थानों पे आरोप लगा रहे हैं, ऐसा कोई धरना प्रदर्शन हमने आज तक उपेन्द्र यादव की तरफ से नहीं देखा जो इन कोचिंगों पे आरोप लगा रहे हो। आज आप कह रहे हो कि नहीं, झूठी बातें।
नहीं, सवाल आपने आज पूछा तो मैंने आज कहा। आप आप आप
उससे पहले भी उससे पहले भी एक मंत्री ने आप पे आरोप लगाया था, आप भी वहीं मौजूद थे कि कोचिंगों के उसके ऊपर ये प्रदर्शन करने आ जाते हैं, कोचिंगों को संरक्षण दे रहे हैं।
अच्छा, मुझे एक चीज़ बताओ, बेरोजगार कहाँ मिलेंगे? कोचिंग करते रहते हैं बेरोजगार, और कोचिंग में ही स्टूडेंट रहते हैं। जब हमारे कोई भी धरना प्रदर्शन होता है तो मैसेज कोचिंगों में पूछा जाता है, बच्चे वहाँ मिलेंगे एक साथ, तो कोचिंग बेरोजगारी तो करते हैं, वही तो आएंगे और कौन आएगा। रही बात कोचिंग मालिकों से, कोचिंग मालिकों से हमें से कोई मतलब नहीं है, हमें सबको पता है वो अपनी दुकान चला रहे हैं। मैं स्टेटमेंट दे रहा हूँ क्योंकि मैं इसलिए स्टेटमेंट दे, मेरे उनसे कोई लाभ है नहीं, कोई फ़ायदा है नहीं। मैं एक भी कोचिंग वालों को ये नहीं कहता कि इस बच्चे की फीस कम कर दीजिए, जबकि ये आ, मैं सरकार से भी जब हमारा आयोग मान लो बोर्ड बनता है तो ये बोर्ड में एक निर्णय लिया जाएगा। यदि बोर्ड बनाया जाता है कि जो विधवा है, विकलांग है, गरीब है, बीपीएल है, उन लोगों की या तो फीस आधी की जाए या उन लोगों को फ्री पढ़ाया जाए, ऐसा नियम मैं लागू कराने के लिए पूरी कोशिश करूंगा।
नहीं तो आपने समर्थन दिया था, उस पार्टी ने इस बारे में कोई बात की क्या आपसे?
देखो, अभी तीन महीने सरकार के बने हुए हैं, लोकसभा चुनाव आ गए। अब समस्या ये आ जाती है, मुद्दे हमने उनके सामने दस रख दिए, बीस रख दिए। अब एक एक रीट शिक्षक भर्ती का मामला था, छब्बीस हज़ार का मामला था, और वो छब्बीस हज़ार के लिए उस भर्ती को निकालते निकालते साल भर लग गए। पिछली सरकार में अटकी, ये सरकार ने वकील उतारा, जोधपुर हाईकोर्ट, दिल्ली, मैं खुद दिल्ली भागता रहा, तो एक भर्ती अब निपटी है। अब एल डी सी दो हज़ार अठारह बारह हज़ार दो सौ पचपन पर अटकी हुई है। अब रोज़ अभ्यर्थी आते हैं, ये सामने एल डी सी का अभ्यर्थी बैठा है, तो लोग अभ्यर्थी यहाँ आते हैं, लोग अपनी मांग रखते हैं, तो एक भर्ती में, एक एक भर्ती में समय लगता है सुलझाने भी, कोर्ट में जाना पड़ता है, वकील, सरकार का वकील कौन है, सरकार का जवाब गया कि नहीं गया, तो लगातार एक भर्ती इनके पीछे भागना पड़ता है। जैसे आज मैं विद्युत विभाग में हेल्पर टू के लिए जाके आया, फिर कल मैं बी एल जाटा जैसे अधीनस्थ बोर्ड जाऊंगा, फिर आर पी एस जाऊंगा, तो एक अभ्यर्थी कभी आर पी एस सी, कभी कहाँ कभी कहाँ भागना पड़ता है। लेकिन ये ज़रूर है कि मैं लगातार फिर एक ही बात को दोहराना चाहूँगा कि सिस्टम में जब तक सुधार नहीं होगा, जब तक सरकार में बेरोजगारों का हिस्सेदारी नहीं होगी। हिस्सेदारी का मतलब सीधा सा है कि बोर्ड या आयोग की घोषणा होनी चाहिए, उनका गठन होना चाहिए, क्योंकि और उस आयोग में उन्हीं अभ्यर्थियों को लेना चाहिए जो उस समस्या को भली भांति उसका निस्तारण कर सके। ऐसे नहीं कि डॉक्टर है भैंस का, जानवरों का, और इलाज करा आदमियों का। ये समस्या यही तो आ रही है भर्तियों में, क्योंकि रीट की भर्ती निकाली हमने पिछली सरकार में मंत्री जी का साहब इसमें इतनी विसंगतियां हैं, इनको दूर करिए, और वो साल भर तक भर्ती अटक गई। तो उसमें वो कोर्ट ने फिर वो रोक लगाई, उसमें कई संशोधन करवाए। तो सरकार को पहले सुझाव लेनी चाहिए कि हाँ ये भर्ती किस प्रकार हो सकती है, क्योंकि सही नियमों से भर्ती करवाई जाएगी तो सही समय पर भर्ती होगी और बेरोजगारों को भी न्याय मिलेगा।
उपेन जी, ये बात तो हो गई, लेकिन सबसे बड़ी बात है उपेन यादव ने क्या ट्रेंड बना लिया है क्या हर भर्ती का विरोध करते हैं कि साहब ये गलत है, चाहे वो हो नहीं हो, भर्ती प्रक्रिया शुरू होने से पहले उपेन यादव उसका विरोध शुरू कर देते हैं, धरना प्रदर्शन। केवल पब्लिसिटी ही अपना उद्देश्य है या लोगों को रोजगार मिले? आपको हर जगह धरना प्रदर्शन, हर भर्ती का विरोध शुरू कर देता है उपेन यादव, बेरोजगार महासंघ का विरोध शुरू हो जाता है उसको लेकर, चाहे भर्ती में प्रक्रिया शुरू नहीं हो उससे पहले भी एक ट्रेंड बना दिया आपने।
ये ट्रेंड नहीं है, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा कि जब भर्तियों में विसंगतियां होती है, गलती होती है, जब अभ्यर्थी आते अपनी मांग करते हैं कि इससे हमें नुकसान हो रहा है। आज मैं मांग कर रहा हूँ बाहरी राज्य का कोटा कम हो, क्या वो गलत मांग है क्या?
नहीं, सरकार के पास और और भी और भी तो बहुत माध्यम है, उपेन यादव ही एक माध्यम है क्या?
वो क्या गलत मांग नहीं, नहीं, बेरोजगार महासंघ बना हुआ है, इसके अलावा कहाँ जाएं? कोई अभ्यर्थी आपको
सरकार सरकार बहुत सी आपत्तियां लेती है, ऑनलाइन भी लेती है, पत्रों से ही लेती है। उपेन यादव ही क्या आपत्तियां देने के लिए सक्षम है क्या? और कोई सक्षम नहीं है इस बारे में?
अभ्यर्थी जाए तो कहाँ जाए? ज्ञापनों को फेंक दिया जाता है, मंत्री नहीं मिलते तो आपको पता है जन सुनवाई स्टार्ट की गई पिछली बार, कौन सी अभ्यर्थियों की सुनी गई? सारी भर्तियां लंबित हुई। आप कह रहे हो बेरोजगार महासंघ से क्या हुआ? शिक्षक भर्ती 2013 यहाँ उलझी, सुप्रीम कोर्ट तक गए और करीब 2013 के 9000 लोगों को ज्वाइनिंग मिली, 2012 के 8000 लोगों को ज्वाइनिंग मिली। शिक्षक भर्ती 2016, 18, पटवारी, पुलिस, डेढ़ लाख से ज़्यादा बेरोजगारों को ज्वाइनिंग मिली है इस संगठन के सहयोग से। आज वो लोग मानते भी और जुड़े हुए हैं। और जिन लोगों को विश्वास होता है, किन लोगों को पता है कि इन्होंने इतनी भर्तियां पूरी करवाई हैं, तो वो अपने विश्वास से आते हैं। और मुझे भी अच्छा लगता है क्योंकि आज मैं देखता हूँ किसी, मैं अभी धौलपुर गया हुआ था, जैसे मैं धौलपुर लोगों को पता लगा कि मैं वहाँ रुका हूँ, मैं मिनिस्टर नहीं हूँ, मैं मुख्यमंत्री नहीं हूँ, मैं इतना बड़ा नेता नहीं हूँ, लेकिन लोग वहाँ पूछ गए आशीर्वाद देने के लिए कि हाँ बेटा आपकी वजह से हमारी बेटी या बेटा नौकरी लगा है। तो वो उन लोगों के आशीर्वाद से मुझे लगा कि हाँ इस सिस्टम के खिलाफ मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ। ये बात भगत सिंह सोच लेता था क्या देश आज़ाद होता क्या? किसी अभ्यर्थी को आगे आना होगा। मैंने कई लोगों को आत्महत्या करते हुए देखा है, मैंने उन लोगों के माँ बाप के आंखों में आंसू देखा है। अभी हमने फेल की राजवीर चौधरी जो टोंक का निवासी था, वो अवसाद में जान चली गई, वो बहुत गरीब परिवार से, उसके माँ बाप अनपढ़ है, भाई छोटा है। हम लोग उनके जो टीचर बने उनसे मैंने आह्वान किया है और उनके अकाउंट में सहयोग करवा रहे हैं कि हम जिम्मेदारी लेंगे उनके बच्चे की, जिससे वो पढ़ाई कर सके। लेकिन सरकार और लोग तो नहीं आए ना। आज ये बेरोजगार महासंघ किसी का सहारा तो बन रहा है ना। आज आप सर्वे करवा लीजिए राजस्थान में कि राजस्थान में डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों को नौकरियां मिली है, वो लोग क्या दुआएं देती है। एक पहला संगठन है जो निस्वार्थ किसी की सहायता करता है, उसको मंजिल तक पहुंचाने का काम करता है। अन्यथा जब हम लोग ही जब संघर्ष करते हैं, हम जेल में चले जाते हैं, जब घर से पुलिस उठा लेती है, जब हम वहाँ अंदर तरसते रहते हैं। तो ये सरकारें तानाशाही होती है, लेकिन जब तक हमारी ताकत मजबूत नहीं होगी, मैं आज खुले में कह रहा हूँ कि जब तक सिस्टम में सुधार नहीं होगा, जब तक आयोग ये नहीं बनेगा। और आयोग बनाने के लिए मुझे पता है कि सरकार से हम ज्ञापन देंगे, हाथ भी जोड़ेंगे, निवेदन में नहीं मानेंगे तो हम पंचायत बुलाएंगे, सड़कों पर उतरना पड़ेगा। और रही बात उपेन्द्र यादव की, उपेन्द्र यादव आज है कल दूसरा जाएगा, कोई ना कोई आएगा। ये एक संगठन बना है, कोई संगठन बनता है, कब संगठन बनता है? जब अत्याचार होता है, जब अन्याय होता है, तो कहीं ना कहीं कोई संगठन बनता है। पहले में आपने देखा होगा कि जब जब राक्षसों ने अत्याचार किया तो भगवान उतर के आए, तो कोई ना कोई सहायता के लिए, आज मेरे से पहले और भी पहले संगठन थे और भी लोग सहायता करते थे। तो ये बेरोजगारों की आवाज़ है, बेरोजगारों के लिए सहायता कर। आज कम से कम मैं आपके सामने हूँ, आपके चैनल के माध्यम से बेरोजगार की आवाज़ तो उठा रहा हूँ कि क्या क्या होना चाहिए किसको, क्योंकि आज उठा के लेके देख लीजिए उन्नीस सौ अट्ठानवे के टीचर भी आज भटक रहे हैं। एलडीसी 2013 पंचायत राज के भटक रहे, पाँच साल वसुंधरा जी निकाल दिए, पंद्रह लाख का वादा किया, लाठियाँ दी, मुकदमे दिए। एक पहला इंसान मैं हूँ, क्योंकि आज कोई मीडिया नहीं दिखाएगा, आज इस चीज़ को मीडिया नहीं दिखाएगा कि एक इंसान है जिसने डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों को नौकरियां दिलाई है, आठ आठ से ज़्यादा बार आमरण अनशन किया है, कई बार लाठियाँ खाई है, आज भी कई मुकदमे दर्ज हैं और कभी जेल में, मैं मुझे पता है जेल में क्या क्या होता है, जेल में मैं सड़ा हूँ, वहाँ पड़ा पड़ा मैंने कैसे निकाला, मुझे मेरी मैं जानता हूँ। लेकिन फिर भी इन बेरोजगारों की पीड़ाओं को देखते हुए मैं किसान का बैठा हूँ, मैंने वो परिस्थितियाँ देखी, रात भर खेतों में पानी देता था, सब्जी गाँव से लाके कोटा गाड़ियों में मैं बेच कर आता था, हर परिस्थितियाँ देखी, स्कूल के कपड़े नहीं होते थे, वो परिस्थितियाँ देखी। तो आज बेरोजगारों की पीड़ाओं को देखते हुए मैं इनकी समस्याओं के लिए लड़ता हूँ, चाहे मेरी जान चली जाए मैं पीछे नहीं हटूंगा, सच्चाई के लिए लड़ूंगा, जिसके साथ अन्याय होगा उसके साथ उपेन्द्र यादव मौजूद रहेगा।
कुल मिला के बात करें तो उपेन यादव उस पार्टी जिसको इन्होंने विधानसभा चुनाव में समर्थन दिया, अब उसके खिलाफ भी सड़कों पर उतरने की ये तैयारी कर रहे हैं, अगर इनकी बातें और जो मांगे हैं वो पूरी नहीं की गई। ये थे राष्ट्रीय बेरोजगार महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष उपेन यादव। अगले एपिसोड में फिर किसी शख्सियत से बात करेंगे। नमस्कार।